हैं कि कहा यह जा रहा है कि ऑक्सफोर्ड में जो एक डायलॉग होगा, यानी कि डॉक्टर जयशंकर और उनके साथ साथ हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर है ख्वाजा आसिफ साहब, उनका नाम काफी लिया जा रहा है और कहा यह जा रहा है कि ये दोनों जो है वो हो सकता है कि डिबेट करें कश्मीर के ऊपर।
तो चीमा साहब, वो बड़ा इंटरेस्टिंग आपने बात बताई है कि वो एक कॉमेडी शो होगा। मैं तो कहता हूँ दोनों कंट्रीज के एंटरटेनमेंट के लिए वो होना चाहिए।
30-40 साल उसके पास तजर्बा है, फॉरेन मिनिस्टर रहा है, डिफेंस मिनिस्टर रहा है।
बात की गवाह हैं कि कश्मीर ना तो कभी भारत का अंदरूनी मामला था और ना ही इससे मुतालिक फैसला कश्मीरियों की राय जाने बगैर किया जा सकता है। कश्मीरी इस वक्त एक जेल की सूरत हाल में रह रहे हैं, लेकिन
इंडिया बेस्ट।
मैं आपको चैलेंज के साथ कह सकता हूँ, जो लोग पाकिस्तान से देख रहे हैं, कि आने वाले चंद ही महीनों में, कुछ सालों में पाकिस्तान का जो भी प्राइम मिनिस्टर होगा वो मजबूरन ये बात करेगा कि हमने इंडिया के साथ रिलेशन बेहतर करने हैं। ये मैं चैलेंज कर रहा हूँ, ठीक।
अब क्या डॉक्टर जयशंकर इस बात के लिए तैयार हो जाएंगे कि वो हमारे डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ के साथ कश्मीर को लेकर डिबेट करें? मुश्किल लग रहा है, बहुत ही मुश्किल लग रहा है, क्योंकि जाहिर है कि इस वक्त इंडिया पाकिस्तान के जो रिलेशंस चल रहे हैं उसमें नहीं लगता कि कोई भी जो है वो बात करने के लिए भारत से, पाकिस्तान के, से, के किसी मिनिस्टर से बात करने के लिए भारत से कोई तैयार हो।
कुछ ना कुछ तो तार साहब उनके पास टीम भी तैयार करने वाली होगी, ऐसी बात तो नहीं है। ख्वाजा आसिफ टफ कंपटीशन दे सकते हैं डॉक्टर जयशंकर को।
कंपटीशन में कंपटीशन में टीम की और तैयारी की जरूरत होगी डॉक्टर जयशंकर को। ख्वाजा साहब तैयारी की जरूरत ही नहीं, वो तो ऑटोमेटिक
कर रहे हैं, लेकिन अमली तौर पर, पर भारत पर किसी किस्म का सिफारती दबाव नहीं डाला जा रहा है, जिससे खित्ते की सूरत हाल दिन ब दिन कशीदा होती जा रही है।
इंडिया से दोस्ती करने में इस टाइम आपका फ़ायदा है, उन्हें कोई ज़रूरत नहीं है आपसे दोस्ती करने की। आप तो भूखे नंगे हो यार, आपसे क्या दोस्ती करनी है, उन्हें क्या फ़ायदा है।
और जब
आप दोस्ती करोगे आपको क्या फ़ायदा मिलेगा, आपके खाने पीने की चीज़ें सस्ती मिलने लग जाएंगी।
जय हिंद दोस्तों। दोस्तों लगता है पाकिस्तानी आ, रक्षा मंत्री को अपना मजाक उड़ाने का ज़्यादा शौक हो रहा है, क्योंकि रक्षा मंत्री हैं पाकिस्तान में तो कोई उनको अथॉरिटी है नहीं। तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी लंदन में जयशंकर साहब के साथ डिबेट करना चाहते हैं। आपको क्या लगता है ये कॉमेडी शो से कम होगा? ये बंदा, इसकी ऐसी ऐसी वीडियो वायरल है। आ, अगर आप देखें तो एक वीडियो बहुत कॉमेडी वाली है कि ये बंदा कच्छा उतार के नहर में कूद रहा है एज ए डिफेंस मिनिस्टर, ठीक है, वो वीडियो इसकी वायरल है। और बोलता है तो पंजाबी और उर्दू मिक्स बोलता है। हाँ, इंग्लिश में <laughs> एक बार ये स्पीच दे रहा था, बोला मैं इंग्लिश नहीं बोल पाता और ना बोलना है, ठीक है, चलो अच्छी बात है, अपने रीजनल लैंग्वेज को प्रमोट करो, ठीक है, लेकिन फिर भी टूटी फूटी इंग्लिश बोलने की कोशिश करते हैं। नहीं बोलना इंग्लिश तो बिल्कुल मत बोलो, ठीक है, जब कह रहे हो कि हम अपने रीजनल, अपने क्षेत्रीय भाषा में बोलेंगे तो फिर बोलो क्षेत्रीय भाषा में ही डिबेट करो, लेकिन इंग्लिश में डिबेट करेंगे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में डॉक्टर जयशंकर साहब से। अब डॉक्टर जयशंकर साहब जिन्होंने अपना लगभग, मैं तो कहूँ अगर आधा जीवन डिप्लोमेसी में ही निकाल दिया, उनसे ये डिबेट करेंगे तो ये कॉमेडी शो से कम नहीं होगा, बेइज्जती ही बेइज्जती होगी पाकिस्तान की।
चीमा साहब, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में डॉक्टर जयशंकर साहब और ख्वाजा आसिफ साहब सुना है कोई कॉमेडी प्रोग्राम करने की तैयारियां कर रहे हैं। अब डॉक्टर जयशंकर जो है सारी जिंदगी, और पीएचडी डॉक्टर, मजे की बात है, बट जो उनका पीएचडी है चीमा साहब, सारी उम्र वो बंदा डिप्लोमेट रहा है, स्कॉलर है, किताबें लिख चुका है। अब वो बहस मुबासा होगा। और ख्वाजा, मैं एक करूंगा बात में, मेरे मुझे पता है वैसे कि डॉक्टर जयशंकर साहब ने नहीं वहां पे आना, लेकिन मैं एक एडवाइस जरूर भेजूंगा फॉरेन अफेयर जो डिपार्टमेंट है कि तैयारी अगर अगर आने का प्रोग्राम बन जाए तो तैयारी के लिए ख्वाजा साहब की दो चार तकरीरें नेशनल असेंबली की जरूर सुनते
<laughs>
हैं। उनकी तकरीरें आधी पंजाबी में होती है और खास
जी, तो अंग्रेजी बोल लेंगे तारड़ साहब वो इतनी लंबी सारे डेढ़ दो घंटा
की पता हो सकता है हिम्मत करी जान, लेकिन एक वीडियो भी उनको जरूर दिखाएं कि वो सियालकोट के पास एक नहर के ऊपर कच्छा पहनकर छलांग भी लगा रहे
as a defence minister.
As a defence minister. तो चीमा साहब, वो बड़ा इंटरेस्टिंग आपने बात बताई है कि वो एक कॉमेडी शो होगा। मैं तो कहता हूं दोनों कंट्रीज के एंटरटेनमेंट के लिए वो होना चाहिए कि कश्मीर
तारड़ साहब, ख्वाजा आसिफ पूरी जिंदगी मेंबर रहा है पार्लियामेंट का, 30-40 साल उसके पास तजर्बा है, फॉरेन मिनिस्टर रहा है, डिफेंस मिनिस्टर रहा है, कुछ ना कुछ तो तारड़ साहब उनके पास टीम भी तैयार करने वाली होगी। ऐसी बात तो नहीं है ख्वाजा आसिफ टफ कंपटीशन दे सकते हैं डॉक्टर जयशंकर को।
नहीं, कंपटीशन में कंपटीशन में टीम की और तैयारी की जरूरत होगी डॉक्टर जयशंकर को। ख्वाजा साहब तैयारी की जरूरत ही नहीं, वो तो ऑटोमेटिक है। चीमा साहब, पाकिस्तान की कैबिनेट में सुना है कि जिसको जिसको खुडे लाइन लगाना होता है उसको डिफेंस मिनिस्ट्री दे दी जाती है। पहले वो आपके खटक साहब थे जो नजर ही नहीं आते, जो परवेज खटक साहब थे ना, वो मिनिस्टर थे, तो बड़े बेजार थे।
हाँ। हाँ, हाँ।
वो कहते थे इसमें ना कोई अख्तियार है ना ना पैसे है इस मिनिस्ट्री ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇੱਥੇ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਸਿਰਫ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਰੱਖਿਆ ਅੰਗੂਠੇ ਲਾਣੇ ਵਾਸਤੇ। लेकिन चीमा साहब इंटरेस्टिंग फैक्टर है। आ, लेकिन आ, एक बात थोड़ी सी मैं शेयर करना जो चाहूंगा कि जम्मू के अंदर मैं जो मैं इलेक्शन में और इससे पहले भी अपने दोस्तों से जो बातें कर रहा था चीमा साहब, 370 से सारा कश्मीर खुश भी नहीं है, ये भी मैं बताना चाहूंगा।
आर्टिकल 370 से सारा जो कश्मीर है वो खुश भी नहीं है, वहां कुछ लोग ऐसे हैं जो आर्टिकल 370 को पसंद नहीं करते, लेकिन let them decide, it is their जो है uh, उनका हक है कि वो अपने मुस्तकबिल का खुद फैसला करें, बजाय इसके कि कोई चीजें आप उनके बारे में स्पेकुलेट करें या चीजें करें। और इस मैटर ऑफ डे और टू मैटर, इससे ज्यादा नहीं है।
हम्म। तारड़ साहब जरा ये बताते जाएं आखिर में कि ये जो रूस के डेप्टी प्राइम मिनिस्टर आए हुए थे पाकिस्तान, वो ये कह के चले गए हैं कि हम आपकी ब्रिक्स में मदद करेंगे, लेकिन भारत जो है वो रुकावट बन सकता है। तारड़ साहब, जब रूस इसका साथ देना चाहता है, भारत को क्यों रुकावट बनना चाहिए? ऑलरेडी पाकिस्तान और भारत एससीओ में मेंबर हैं, और आपको नहीं लगता कि आज नहीं तो कल परसों तरसों जब इतने और मुल्कों को मेंबरशिप दी जाएगी तो
ईरान को मिल गई, ईरान को मिल गई है, और कई ऐसे ममालिक 32 कंट्रीज हैं इस, इस वक्त पाइपलाइन के अंदर जो इंटरेस्टेड।
लेकिन बात सारी ये है कि डिबेट होगी क्या, और अगर डिबेट हुई, फॉर एग्जांपल अगर एक मिनट के लिए हम ये सोच लें कि ये डिबेट होगी, तो इसका तो पाकिस्तान में कई लोगों से मेरी बात हुई है और उनका कहना ये है कि डॉक्टर जयशंकर जो है वो कुछ ही देर में ख्वाजा आसिफ साहब को हो सकता है कि चित कर दें। जी हाँ, ये खतरा भी मौजूद है। तो मेरा ख्याल है कि ख्वाजा साहब को ज़रा अवॉइड ही करना चाहिए कि वो डॉक्टर जयशंकर से कश्मीर के ऊपर कहीं भी जो है वो डिबेट करें, या तो जी ऑफ कैमरा करें ताकि किसी को पता ही ना लगे, और जब आप बाहर आए तो आप आके कहें कॉन्फ्रेंस रूम से कि जी मैंने ये कह दिया और वो जवाब ही ना दे पाए, तो फिर शायद आपकी थोड़ी बहुत इज्जत रह जाए। लेकिन अगर आपने कैमरा के सामने बात की और लोगों ने देखा और लोगों ने पता लगा लिया कि आपके पास कोई वैलिड पॉइंट नहीं है कश्मीर के ऊपर, तो डेफिनेटली यहाँ पर बात थोड़ी गड़बड़ा जाएगी। जहां तक आ, मुझे मालूम है या मैं लोगों से बात करती हूँ तो कई बार पाकिस्तान की तरफ से ये कहा गया कि जी 370 को वापस लाया जाए। अभी रिसेंटली भी ख्वाजा आसिफ साहब ने एक टीवी चैनल पे बैठकर हामिद मीर साहब जो हमारे यहाँ के जर्नलिस्ट हैं, टीवी एंकर हैं, उनके साथ यही बात की कि 370 जो है वो आ जाना चाहिए और अगर कांग्रेस की हुकूमत आई कश्मीर में तो डेफिनेटली 370 जो है वो आ जाएगा। लेकिन बात सारी ये है कि 370 दोबारा लग जाने से, 370 वापस आ जाने से कश्मीर में पाकिस्तान को क्या फायदा है? अगर पाकिस्तान के आप किसी भी पैनलिस्ट से या किसी भी पाकिस्तानी से ये पूछें जो इंडियन टीवी पे जाते हैं या जो इंडिया के बारे में डिबेट्स करते हैं, उनसे अगर आप ये पूछें कि अगर 370 वापस आ जाए तो उससे पाकिस्तान को क्या बेनिफिट है, तो वो नहीं बता पाते।
और अक्सर इस किस्म की बात करते हैं कि जी हम फ़ायदा वायदा नहीं देखते, लेकिन बहरहाल हमें 370 जो है वो वापस लाना है कश्मीर में, लेकिन क्यों लाना है ये नहीं बता पाते। साथ साथ कश्मीर जो है वो बनेगा पाकिस्तान वाला नारा जो है वो अब थोड़ा कम हो गया है। अब कम से कम हमारे यहाँ से ये नहीं कहा जाता कि जी कश्मीर जो है वो हमारी शहरग है और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान वाले नारे लगाने बंद कर दिए हैं, ये तो मैं नहीं कहूँगी, लेकिन कम ज़रूर कर दिए हैं। और उसकी रीज़न भी यही है कि ज़ाहिर है हमने देखा कि जम्मू कश्मीर में जिस तरह से प्रोग्रेस हुई है, जिस तरह से वहाँ पे इन्वेस्टमेंट की है भारत ने, तो भारत जो है वो बिना तलवार चलाए, बिना गोली चलाए या किसी भी तरीके से लड़े बगैर ही कश्मीर में जो है वो एक तरह से अपना।